दोस्तों excel से ऑटोमेटिक email कैसे सेंड करेंगे वो भी बिना VBA के। देखिए ये है मेरे पास data, name, email, amount pending. अब मुझे क्या करना है, जिन लोगों का अमाउंट पेंडिंग है ना, उन सभी लोगों को उनके अमाउंट और ड्यू डेट के साथ email सेंड करना है, वो भी ऑटोमेटिक तरीके से बिना VBA के। तो यहाँ पे ना इस वीडियो में मैं एक कमाल का फॉर्मूला आपके साथ शेयर करने वाला हूँ जो आपके बहुत काम आएगा। तो डेमो आप देखिए, यहाँ पे आप देख सकते हो जिनका अमाउंट पेंडिंग है उन सभी के सामने send email लिखा आ रहा है, है ना। जिसका अमाउंट क्लियर है उसके सामने send email ऑप्शन नहीं है। अब यहाँ पहला रिकॉर्ड आप देखिए, नेम क्या है राजकुमार, आईडी क्या है Deepak EduWorld, अमाउंट कितना है पेंडिंग में 100। जैसे ही आप यहाँ send email पे क्लिक करोगे तो ऑटोमेटिक email जनरेट हो जाएगा, फुल्ली ऑटोमेटिक। देखिए टू में अपने आप Deepak EduWorld आईडी आ गई है, ये आईडी थी अपने आप यहाँ पे आ गई। cc में अगर आप बॉस की आईडी देना चाहते हो तो वो मैंने यहाँ पे सेट कर रखी है। सब्जेक्ट यहाँ पे अपने आप आ गया Deepak EduWorld टीम। उसके बाद देखिए डियर राजकुमार, नेम अपने आप यहाँ से आ गया है, राजकुमार नेम है तो अपने आप यहाँ पे आ गया dear Rajkumar your pending amount is 100, अपने आप इस सेल में से आ गया है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे please deposit it before due date लिखी हुई है, थैंक यू। अब अगर इस आईडी पे ये mail आप सेंड करना चाहते हो तो बस सेंड पे क्लिक कर दीजिए, mail चला जाएगा, ठीक है। इसी तरह मैं यहाँ पे मान लीजिए लास्ट वाले पर्सन को mail करना चाहता हूँ, रमेश शर्मा मास्टर ट्यूटोरियल, इसका अमाउंट पेंडिंग है 600। जैसे मैं यहाँ send email पे क्लिक करूंगा ना तो ऑटोमेटिक email जनरेट हो जाएगा। देखिए टू में आईडी आ गई मास्टर ट्यूटोरियल, cc अपने आप आ गया, सब्जेक्ट अपने आप आ गया, डियर रमेश शर्मा, नेम क्या है इसका, नेम देखिए यहाँ पे रमेश शर्मा, ठीक है, रमेश शर्मा नेम है। उसके बाद यहाँ पे your pending amount is 600, 600 pending amount है, और यहाँ पे ड्यू डेट। सेंड पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे जो है email सेंड हो जाएगा। डेटा किसी भी तरह का हो सकता है, कॉलम और भी आपके पास हो सकते हैं, बट ये हम करेंगे कैसे बिना VBA के, ये समझने वाली बात है। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है और बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा दोस्तों। चलिए शुरू करते हैं। मैं हूं दीपक, आपका दोस्त। Let's begin this topic. तो सबसे पहले ना आपको एक सेल में सब्जेक्ट टाइप करना है। जैसे मैंने टाइप कर दिया Deepak EduWorld टीम। उसके बाद अगर आप cc में कोई आईडी देना चाहते हो तो वो भी आप लिख सकते हो। अगर आप अपने बॉस को cc में ऐड करना चाहते हो तो वो आईडी आप यहाँ पे लिख लीजिए। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ boss at the rate Gmail dot com, ये बॉस की आईडी हो गई, मैंने टेम्परेरी ले ली है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सेंड रिमाइंडर का कॉलम है और यहाँ पे हम लगाएंगे फॉर्मूला। ये काम हम करेंगे Hyperlink Formula से, साथ में थोड़ा सा इफ फॉर्मूला भी यूज करेंगे। तो देखिए कैसे लगाएंगे, स्टेप बाय स्टेप आपको समझना है। पहले हम लगाते हैं सिंपल सा इक्वल हाइपरलिंक ब्रैकेट ओपन। सबसे पहले हमें यहाँ पे डबल कोट्स में लिखना होगा, ऊपर आप देखिए यहाँ पे, यहाँ पे हमें डबल कोट्स में लिखना है mail M A I L to, mail to. उसके बाद कॉलन लगा देना है, डबल कोट्स बंद कर देनी है। उसके बाद एंड का साइन लगाना है और आपकी जो पहली आईडी है इस सेल को सिलेक्ट कर देना है, कर दिया। उसके बाद यहाँ पे कॉमा लगाएंगे। अब हाइपरलिंक का सेकंड पैरामीटर आ गया कि यहाँ पे क्या टेक्स्ट आप दिखाना चाहते हो जिस पे क्लिक करने पे ये Hyperlink Formula काम करे, send email, सेंड मैसेज, जो भी। तो डबल कोट्स के अंदर मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया send email, double quotes close, bracket बंद। अभी इतना सा ही फॉर्मूला मैंने लगाया, धीरे धीरे इसको हम आगे बढ़ाएंगे और आगे काम करते जाएंगे स्टेप बाय स्टेप। आपको ये वीडियो पूरा देखना है तभी इस वीडियो का पूरा फायदा आपको मिलेगा दोस्तों, ठीक है। एंटर मैंने प्रेस किया तो यहाँ पे देखिए send email का आ, जो है ऑप्शन आ गया है। अब जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा ना तो email की विंडो ऑटोमेटिक क्रिएट हो गई, ये देखिए। और टू में अपने आप इस सेल में जो आईडी थी Deepak EduWorld, वो आईडी यहाँ पे आ गई है। अभी cc subject हमने सेट नहीं किया है, बॉडी सेट नहीं किया, तो कुछ भी नहीं आया है। यहाँ से इसको पकड़ के मैंने नीचे ड्रैग कर लिया। अब मान लीजिए मैं सबसे नीचे वाले सेल पे यहाँ पे क्लिक करता हूँ send email पे, तो देखिए यहाँ पे कौन सी आईडी आ रही है, मास्टर ट्यूटोरियल, मतलब इसी की आईडी आ रही है। तो इतना काम हो गया। अब यहाँ पे हम subject और cc ऐड करेंगे, ठीक है। तो क्या होगा, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, इनको कर देता हूँ डिलीट। अभी यहाँ पे मैंने क्लिक किया और इस फॉर्मूला में हम एडिट करेंगे। तो दोस्तों मैंने कंप्लीट पावर पॉइंट का कोर्स पब्लिश कर दिया है चैनल पे। अगर आप पावर पॉइंट सीखना चाहते हो ए टू जेड तो वो वीडियो आप देख लीजिए, लिंक आई बटन पे दे रखा है, ठीक है। अब यहाँ पे हम एडिट क्या करेंगे, आप इस send email को हटाइए, अभी हटा दिया, ठीक है। तो हाइपरलिंक के अंदर आपने लिखा डबल कोट्स के अंदर mailto और उसके बाद आपने ये mail वाला सेल पहली जो आईडी थी उसको कर दिया सिलेक्ट। उसके बाद यहाँ पे एंड का साइन हम लगाएंगे, डबल कोट्स के अंदर हम लिखेंगे क्वेश्चन मार्क और subject, subject इक्वल, ये थोड़ा सा सिंटेक्स है, ये आपको ध्यान से देखना है। डबल कोट्स के अंदर आपने लिखा subject इक्वल, फिर डबल कोट्स बंद कर दी, एंड का साइन लगा के अब subject कौन से सेल में है उस सेल का रेफरेंस यहाँ पे हम देंगे। subject हमारा इस सेल में है और ये सभी के लिए फिक्स है, तो इसको हम लॉक कर देंगे। यहाँ पे हम कीबोर्ड से प्रेस कर देंगे F4 की, तो हमने subject वाले सेल को लॉक कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे हम cc और दे देते हैं साथ में, तो एंड का साइन लगाएंगे फिर से और डबल कोट्स के अंदर हम क्या लिखेंगे देखिए, डबल कोट्स मैंने ओपन की, फिर से एंड का साइन लगाएंगे और लिखेंगे cc equal and cc equal. ये थोड़ा सा सिंटेक्स है, आपको ध्यान से देखना है, ठीक है। डबल कोट्स क्लोज, उसके बाद यहाँ पे एंड का साइन लगाएंगे फिर से, और आपका जो cc वाला सेल है उसका रेफरेंस देंगे। ये हमारा cc वाला सेल है, इस पर क्लिक कर दिया और इसको हम कर देंगे लॉक कीबोर्ड से F4 की दबा के, क्योंकि subject एंड cc हमें सभी मेल्स के लिए सेम रखना है। इतना काम हो गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अब हमें करना क्या है, आगे हमें बॉडी ऐड करना है। बॉडी हम बाद में ऐड करेंगे, फिलहाल मैं यहाँ पे कॉमा लगा देता हूँ और डबल कोट्स के अंदर हम टाइप कर देते हैं। देखिए Hyperlink Formula कहाँ पहुँच गया, फ्रेंडली नेम, सेकंड पैरामीटर पे कॉमा लगा दिया हमने, ठीक है। बीच में कहीं कॉमा नहीं लगाना आपको, तो कॉमा लगा दिया, डबल कोट्स के अंदर मैंने लिख दिया send email, double quotes close, bracket बंद, Hyperlink Formula कंप्लीट कर दिया, एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे देखिए ये आ, सेल के अंदर लिखा गया send email. अब जिस भी send email ऑप्शन पे मैं क्लिक करूँगा उसकी आईडी अपने आप यहाँ पे आ जाएगी, अपने आप cc में आईडी आ गई और अपने आप subject आ गया, आ गया ना, सब कुछ आ गया, ठीक है। आप देख सकते हो मैंने इस कौन से ऑप्शन पे क्लिक किया है, मैंने यहाँ पे क्लिक किया है ये वाला send email. तो आईडी क्या है इसकी, deepak eduworld, ठीक है। और यहाँ से subject अपने आप आ गया और cc अपने आप आ गई है, ये आप देख सकते हो, ठीक है ना। अब यहाँ पे आगे हमें काम करना है बॉडी का। अब बॉडी का जो टेक्स्ट होगा वो कैसे आएगा ये आप देखिए। तो इसको मैं कर देता हूँ क्लोज और नो, ठीक है। मुझे क्या करना है, बॉडी के लिए एक सेल बनाना होगा, जैसे हमने यहाँ पे subject एंड cc के लिए बनाया, बट वो डायनेमिक होगा, सभी के लिए वो अलग-अलग होगा। तो मैं यहाँ पे कॉलम ऐड कर लेता हूँ, इंसर्ट, और यहाँ पे हम टाइप कर देंगे बॉडी। अब यहाँ पे बॉडी का जो टेक्स्ट होगा उसके लिए हम फॉर्मूलेस लगाएंगे। कैसे लगाएंगे देखिए, इक्वल डबल कोट्स ओपन। सबसे पहले हमें अपने email मैसेज की बॉडी में ग्रीटिंग लाइन ऐड करनी है, जैसे hello Rajkumar, hi Rajkumar, dear Rajkumar, जिस तरह से आप ऐड करना चाहते हो। तो मैं यहाँ पे डियर टाइप करता हूँ, डियर, ठीक है, स्पेस दे दिया, डबल कोट्स क्लोज। आप हाय हेलो जो भी लिखना चाहते हो लिख लीजिए। एंड का साइन लगाएंगे और उसके बाद ये नेम हम साथ में जोड़ देंगे, एंटर प्रेस कर देंगे। इतना काम हो गया, डियर राजकुमार। उसके बाद यहाँ पे हमें आ, बाकी का मैसेज टाइप करना है, तो फिर से हम ऊपर आप देखिए यहाँ पे फिर से एंड का साइन लगाएंगे और डबल कोट्स के अंदर टाइप करेंगे मैसेज। तो आप जितना भी लिखना चाहो लिख सकते हो, जैसे लिखना चाहो लिख सकते हो, ये अपने ऊपर अपनी ज़रूरत के हिसाब से आप इसको कस्टमाइज कर सकते हो। तो डियर, उसके बाद ये नेम आ जाएगा, उसके बाद your pending amount is space double quotes close, फिर एंड का साइन लगा के पेंडिंग अमाउंट वाला सेल कर देंगे सिलेक्ट। इतना काम हो गया। उसके बाद यहाँ पे फिर से एंड का साइन लगाएंगे, डबल कोट्स ओपन, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आगे मैसेज टाइप करेंगे प्लीज डिपॉजिट it before, कोई भी डेट दे दीजिए जो भी आपको ड्यू डेट रखनी है। मान लीजिए एक एक दो हज़ार इक्कीस, डबल कोट्स क्लोज, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आप थैंक यू भी लिखना चाहते हो तो लिख सकते हो। मैं यहाँ डबल कोट्स को हटा देता हूँ। मैंने यहाँ पे लिखा थैंक यू, थैंक यू, इस तरह से। फिर यहाँ पे डबल कोट्स मैंने बंद कर दी, एंटर प्रेस कर दिया तो यहाँ पे लिखा आ गया। आ, इसको पूरा देखने के लिए अभी सेल के अंदर जो टेक्स्ट है वो पूरा नहीं आ रहा है तो मैं यहाँ पे डबल क्लिक कर लेता हूँ, ऑटोमेटिक इसकी जो है हाइट सेट हो जाएगी। Dear Rajkumar, your pending amount is hundred, hundred यहाँ पे है, प्लीज़ डिपॉजिट it before एक एक दो हज़ार इक्कीस, थैंक यू, ठीक है। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ करनी होगी, अगर ये जो अमाउंट यहाँ पे जीरो है, अगर मान लीजिए मैं इसको जीरो कर देता हूँ तो यहाँ पे ये मैसेज नहीं आना चाहिए, बॉडी के अंदर ये मैसेज नहीं जाना चाहिए। तो अभी मैं यहाँ पे हंड्रेड टाइप कर देता हूँ और इसको हम थोड़ा सा एडिट करेंगे। एडिट क्या करेंगे, ऊपर आप देखिए इक्वल से पहले हम क्लिक करेंगे और इफ़ का फॉर्मूला लगाएंगे, इफ़ ब्रैकेट ओपन, अगर ये जो सेल है इसमें वैल्यू कितनी है, ऊपर आप देखिए जीरो, जीरो है तो ब्लैंक आए, double quotes open double quotes close, otherwise फिर ये पूरा जो भी टेक्स्ट है ये आ जाए, ठीक है। लास्ट में हम यहाँ पे क्या करेंगे, डबल कोट्स को, सॉरी ब्रैकेट को बंद कर देंगे, इफ़ की ब्रैकेट बंद, एंटर प्रेस कर दिया तो काम हो गया, ठीक है। अगर यहाँ पे होगा जीरो तो यहाँ पे ब्लैंक आएगा, अगर यहाँ पे कोई भी अमाउंट है तो यहाँ पे मैसेज क्रिएट हो जाएगा। इतना काम हो गया। सभी के लिए यहाँ पे जो है ये मैसेज क्रिएट हो गया है। आप यहाँ से इनकी जो हाइट है इसको ऑटो फिट कर सकते हो डबल क्लिक करके। ये देखिए हो गया ना, डियर नरेश, यहाँ पे नेम क्या है Naresh, dear Naresh your pending amount is 400, please deposit it before इतना। अब यहाँ पे एक चीज़ समझने वाली है, जो email की विंडो ओपन होगी ना उसमें ये मैसेज इसी तरह जाएगा रेगुलर बिना स्पेसेस के, और वहाँ पे कोई लाइन ब्रेक नहीं होगा। अगर आपको मैसेज बॉडी में लाइन ब्रेक के साथ ये टेक्स्ट दिखाना है तो यहाँ पे थोड़ा सा चेंज और करना होगा। आप यहाँ पे क्लिक करो, यहाँ पे हम चेंज करते हैं और डियर राजकुमार, उसके बाद का जो टेक्स्ट है वो नीचे लाइन में जाना चाहिए जो मैसेज बॉडी होगी उसमें, ठीक है। तो एंटर यहाँ पे काम नहीं करेगा, यहाँ पे एक छोटा सा कोड आपको लिखना पड़ेगा, जहाँ जहाँ लाइन ब्रेक करना है ना वहाँ वहाँ पे एक छोटा सा कोड आपको लिखना पड़ेगा। तो राजकुमार, कुमार के बाद हमें लाइन ब्रेक चाहिए, तो यहाँ पे आप देखिए नेम, राजकुमार तो नेम है जो कि यहाँ सेल से आ रहा है, ठीक है। तो हमने लिखा डियर और यहाँ बी सिक्स से ये नेम आ जाएगा Rajkumar, your pending amount, your से पहले हमें लाइन ब्रेक करना है, तो यहाँ पे आपको टाइप करना होगा परसेंट zero A, percent zero A, ये टाइप करना है एक लाइन ब्रेक के लिए। तो यहाँ पे मुझे दो लाइन ब्रेक चाहिए तो मैं टाइप करूँगा फिर से जी, अ, परसेंट जीरो ए, ठीक है। उसके बाद your pending amount is, your pending amount is, amount आ जाएगा और उसके बाद प्लीज डिपॉजिट, प्लीज से पहले फिर मेरे को लाइन ब्रेक करना है, तो मैं यहाँ पे प्लीज से पहले जाऊँगा, फिर से टाइप कर दूँगा percentage zero A, percentage zero A, enter press कर दूँगा तो यहाँ पे काम हो जाएगा। यहाँ पे तो ये परसेंटेज जीरो ए आपको दिखेगा, बट जो मैसेज बॉडी होगी वहाँ पे जो टेक्स्ट जाएगा ना, वहाँ पे ये चीज़ आपको दिखाई नहीं देगी, ठीक है ना। इतना काम हो गया। अब यहाँ पे जो ये फॉर्मूला है यहाँ भी थोड़ा सा एडिट कर लीजिए। send email का ऑप्शन तभी आए जब अमाउंट पेंडिंग हो, जीरो है तो यहाँ पे ये send email का ऑप्शन नहीं आना चाहिए। तो अभी यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और ऊपर आ जाइए फॉर्मूला में, यहाँ पे थोड़ा सा चेंज कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने, अ, क्लिक किया, फिर से इफ का फॉर्मूला, इफ ब्रैकेट ओपन, और कंडीशन क्या होगी कि अगर यहाँ पे जो अमाउंट है, यहाँ पे जो अमाउंट है वो है जीरो, तो double quotes open double quotes close, मतलब ब्लैंक सेल यहाँ पे आए, अदरवाइज फिर ये फॉर्मूला हाइपरलिंक वाला काम करे। और यहाँ लास्ट में इफ की ब्रैकेट बंद कर देंगे, एंटर प्रेस कर देंगे तो ये काम हो गया। इसको पकड़ के आप नीचे ड्रैग कर दीजिए, डबल क्लिक कर दीजिए यहाँ पे, तो नीचे आप देखिए यहाँ पे जीरो था तो यहाँ पे send email का ऑप्शन नहीं आया, बाकी जहाँ जहाँ पे अमाउंट है वहाँ पे send email का ऑप्शन आ गया है। थोड़ा सा छोटा मैं इसको कर देता हूँ इस तरह से, ठीक है। अब यहाँ पे हमारा बस एक काम रह गया है कि जो send email का जो ऑप्शन है, मैं यहाँ पे अभी आप एक बार आपको दिखाता हूँ क्लिक करके। अभी यहाँ पे टू में आईडी आ गई, cc आ गया, subject आ गया, बॉडी यहाँ पे हमें लाना है, बॉडी टेक्स्ट जो हमने तैयार किया है, तो वो कैसे आएगा, उसके लिए आपको थोड़ा सा चेंज करना है। आप यहाँ क्लिक कर लो, क्लिक करने के बाद यहाँ पे दो ब्रैकेट हमने बंद कर रखी है, आ, आप यहाँ से इसको हटा सकते हो send email को, ठीक है, मैं अभी नहीं हटा रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं हटा देता हूँ इसको, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो मैंने यहाँ से इसको हटाया, ठीक है, यहाँ तक हटा दिया। उसके बाद यहाँ पे अभी हमने cc ऐड कर रखा है, ठीक है, साथ में फिर से हम एंड का साइन लगाएँगे, डबल कोट्स ओपन, फिर से एंड का साइन और लिखेंगे body equal, double quotes close, फिर से एंड का साइन और पहला जो बॉडी टेक्स्ट है उसको सिलेक्ट कर देंगे, कर दिया, इतना काम हो गया। अब यहाँ पे हमें करना क्या है, कॉमा लगा देंगे, कॉमा लगा देंगे और उसके बाद यहाँ पे लिखेंगे डबल कोट्स के अंदर सेंड mail या email, जो भी आपको लिखना है। मैंने mail लिख दिया, डबल कोट्स क्लोज, यहाँ पे दो ब्रैकेट बंद कर देंगे, एक हाइपरलिंक की और एक इफ की, एंटर प्रेस कर देंगे तो काम हो गया। इसको मैं नीचे कॉपी कर देता हूँ डबल क्लिक करके, और अब मैं यहाँ सेंड mail पे क्लिक करता हूँ तो देखिए क्या हुआ, Dear Rajkumar, your pending amount is hundred, अपने आप आ गया हंड्रेड यहाँ पे, है ना, देखिए आप यहाँ पे हंड्रेड है तो अपने आप यहाँ पे हंड्रेड आ गया। प्लीज़ डिपॉजिट इट बिफोर, ये डेट आ गई और थैंक यू लिखा हुआ है। अगर आपको ये थैंक यू नीचे चाहिए तो आप यहाँ पे थैंक यू से पहले बॉडी का जो टेक्स्ट आपने तैयार किया थैंक यू से पहले परसेंटेज जीरो ए कोड आप लिख दीजिए, तो यहाँ पे अपने आप लाइन ब्रेक हो जाएगा। अगर आपको इन दोनों लाइनों के बीच में लाइन ब्रेक नहीं चाहिए, मतलब एक चाहिए, यहाँ पे एक एक्स्ट्रा आ रहा है क्योंकि मैंने दो बार यहाँ पे कोड लिखा है, तो एक बार कोड को आप हटा दीजिए। तो इस तरह से यहाँ पे ये ऑटोमेटिक हो गया है रेडी। अब जैसे ही सेंड ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे ना तो ये mail इस आईडी पे जो है चला जाएगा। अब ये जो विंडो ओपन हुई है ये आउटलुक की विंडो दोस्तों, जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे ना सेंड mail पे, तो आउटलुक आपके सिस्टम में ओपन हो जाएगा। अगर आपने आउटलुक में आईडी सेटअप कर रखी है तो ठीक है, नहीं कर रखी तो आउटलुक की विंडो आपके सामने आएगी, उसमें आप अपना जीमेल अकाउंट लॉगिन कर लेना। लॉगिन करने के बाद ये सिंपल ये विंडो आपके सामने आ जाएगी और ये प्रॉपर सही वर्क करेगी। अपने पीसी में नेट कनेक्ट रखिए, जिसको भी mail सेंड करना है उस पर क्लिक करो और बस सेंड पे क्लिक करो, इंस्टेंटली आपका जो mail है वो चला जाएगा। जो भी आईडी होगी और यहाँ पे जो डाटा होगा उसी के अकॉर्डिंग जो है mail सेंड हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ इतना आपको समझ में आ गया होगा। आप इस बॉडी वाले कॉलम को ना हाइड भी कर सकते हो, उससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ये प्रॉपर वर्क करेगा। मैंने हाइड कर दिया। उसके बाद इनकी जो हाइट है इसको आप कम कर सकते हो सिलेक्ट करके, और यहाँ से आपने कम कर दिया तो ये देखिए काफ़ी अच्छा लग रहा है। जिसको भी mail सेंड करना है, मुझे करना है चंदू को, और मैं यहाँ पे सेंड mail पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देखिए डियर चंदू, पेंडिंग अमाउंट कितना है, डेट क्या है और सारी चीज़ें यहाँ पे ऑटोमेटिक फिल हो गई हैं। बस सेंड पे क्लिक कर दीजिए और mail चला गया। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इस वीडियो को लाइक शेयर करके आप ज़रूर जाओगे और कमेंट में लिख के ज़रूर बताओगे ये वीडियो आपको कैसा लगा, और सब्सक्राइब कर लेना चैनल को अगर नहीं किया है तो। ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोस आते रहते हैं। मिलता हूँ दोस्तों अगले वीडियो में। थैंक यू दोस्तों, हैव अ नाइस डे, जय हिंद, वंदे मातरम।